Bihar के पूर्णिया से नवनिर्वाचित सांसद पप्पू यादव मुश्किलों में घिर गए हैं। निर्दलीय सांसद और उनके सहयोगी के खिलाफ रंगदारी मामले में एफ I R दर्ज की गई है। बता दें, ये एफ I R Purnia के बड़े फर्नीचर व्यवसायी ने दर्ज करवाई है। व्यवसायी ने पप्पू यादव पर एक करोड़ रुपए मांगने का आरोप लगाया है। पूर्णिया पुलिस के मुताबिक पीड़ित फर्नीचर व्यवसायी ने शिकायत में बताया कि चार जून को मतगणना वाले दिन पप्पू यादव ने उसे अपने घर बुलाया। जब व्यवसायी पप्पू यादव के घर पहुंचा तो उन्होंने उसे एक करोड़ रुपए देने के लिए कहा। पीड़ित ने पुलिस को ये भी बताया, पप्पू यादव ने पैसे मांगने के साथ साथ उसे धमकी भी दी। उन्होंने कहा कि अगर पैसे नहीं मिले तो उसे जान से मार दिया जाएगा। इसके अलावा पप्पू यादव ने ये भी कहा कि अगले पाँच साल तक वो पूर्णिया के सांसद रहने वाले हैं और उसे तब तक उसे निपटते रहना होगा। शिकायत के बाद पप्पू यादव और उनके करीबी अमित यादव के खिलाफ मुफस्सिल पुलिस स्टेशन में एफ I R दर्ज कर ली गई है। फिलहाल पुलिस इस मामले में जांच कर रही है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर सांसद पप्पू यादव ने अपने एक्स हैंडल से एक पोस्ट शेयर किया और उसमें लिखा कि देश प्रदेश की राजनीति में मेरे बढ़ते प्रभाव और आम लोगों के बढ़ते स्नेह से परेशान लोगों ने आज पूर्णिया में घृणित षड्यंत्र रचा है। एक अधिकारी और विरोधियों की साजिश को पूर्ण रूप से बेनकाब करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के अधीन इसकी निष्पक्ष जांच करवाई जाए, जो दोषी हो उसे फांसी दे दे। बता दें, पप्पू यादव पर यह पहला मामला नहीं है। चुनावी हलफनामे के मुताबिक पप्पू यादव के ऊपर करीब इकतालीस मामले दर्ज हैं। पप्पू यादव ने अपनी चुनावी राजनीति की शुरुआत उन्नीस सौ नब्बे में विधानसभा का चुनाव जीतकर की थी। ये चुनाव भी वो निर्दलीय लड़कर जीते थे। बताते चले कि पूर्णिया लोकसभा सीट से पप्पू यादव ने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़ा था, जहां उन्होंने जे डी यू के संतोष कुमार कुशवाहा को तीस हजार से ज्यादा वोटों से हराया था। दरअसल लोकसभा चुनाव की घोषणा होते ही पप्पू यादव ने अपनी पार्टी जन अधिकार पार्टी का विलय कांग्रेस में कर दिया। पप्पू यादव को उम्मीद थी कि उन्हें पूर्णिया से कांग्रेस उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ने को मिलेगा, लेकिन जब इंडिया गठबंधन से सीटों का बंटवारा हुआ तो ये सीट राजद के खाते में चली गई। इसके बाद वो निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव मैदान में उतरे थे।